प्रियंका गांधी वाड्रा के रोल को लेके चर्चाएं अब और जोरों से होने लगी हैं, क्योंकि robert vadra ने पीटीआई को दिए गए एक इंटरव्यू में ये उल्लेख किया कि प्रियंका गांधी वाड्रा में बहुत योग-, योग्यताएं हैं, वो सियासत में अच्छा करेंगी और उनको संसद में होना चाहिए। इस बात, अ, की का, को जोर देते हुए उन्होंने कहा कि पार्टी को उनको एक, अ, जो भूमिका है उनकी वो तय करनी चाहिए और, अ, लोकप्रिय भी है प्रियंका, अच्छा काम भी करती हैं, तो उनको उम्मीद है कि जल्द वो संसद में नजर आएंगी। और इसके साथ ही सियासी हलकों में ये चर्चा जोरों पर है कि आखिर प्रियंका गांधी वाड्रा का क्या रोल होना चाहिए। आपको बता दें कि अभी सीईसी नहीं बनी है, सीडब्ल्यूसी नहीं बनी है, माफ़ कीजिएगा, कांग्रेस कार्य समिति में प्रियंका को ये चर्चा थी कि शायद उनको, अ, कैंपेन, इलेक्शन कैंपेन का इंचार्ज बनाया जाएगा बतौर महासचिव, और देश भर में जो कैंपेन्स हैं उसका जिम्मा होगा, शायद उनको वाइस प्रेसिडेंट बनाया जाएगा। लेकिन ये सब कयासबाजी थी। प्रियंका गांधी वाड्रा ने जमकर कर्नाटक में प्रचार किया, हिमाचल में उन्होंने कमान संभाली और दोनों राज्यों में पार्टी को, अ, सफलता मिली, उनकी अहम भूमिका रही। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर खास तौर से प्रियंका गांधी बहुत तीखे प्रहार करती हैं। उनका जो अंदाज है, जिस स्टाइल में वो अटैक करती हैं, उसको लेकर भी जो जनता में देखा गया है कि उनके वीडियोस खासा वायरल हुए। चाहे वो प्रधानमंत्री की गालियों की, अ, बात पर कहना कि हमारे परिवार को जितनी गालियां मिली हैं वो तो पोथे लिख जाएंगे, वो एक पन्ने में अपनी गालियां प्रधानमंत्री लिखवा के लाए थे। तो मुस्कुराते हुए जिस अंदाज में, और एक तो इंदिरा गांधी का अक्स लोगों को प्रियंका गांधी में दिखता ही है, तो इन सब बातों को लेके प्रियंका एक जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग ब्रांड, अ, के रूप में कांग्रेस पार्टी में इमर्ज कर रही है। और इस बीच robert vadra का ये कहना कि प्रियंका गांधी को अ, बड़ी भूमिका दी जाए, एक ही गांधी परिवार का एक सदस्य जो जब प्रियंका की पैरवी करता है तो उसके सियासी मायने बदल जाते हैं, क्योंकि लगातार राहुल गांधी खेमे और प्रियंका गांधी खेमे में अपने और, और से, हम ये नहीं कहेंगे राहुल वर्सेस प्रियंका, पर जो खेमेबंदी है वो क्लियरली डिफाइंड दिखती है कांग्रेस पार्टी के भीतर। और कहीं ना कहीं एक तरफ जब राहुल गांधी के लिए एक कानूनी लड़ाई चल रही है कि वो संसद में अभी तो अंदर हैं पर कभी भी आउट हो सकते हैं, ऐसे में प्रियंका की भूमिका क्या होगी इसको तय करने को लेकर माथापच्ची, ब्रेनस्टॉर्मिंग और लगातार, अ, जो है, अ, जोर दिया जा रहा है। और, अ, ये देखना होगा कि 24 के चुनावी रण में क्या प्रियंका उतरेंगी सियासी समर में, क्योंकि, अ, अलग-अलग नेता, sanjay raut जैसे नेता कहते आए हैं प्रधानमंत्री बनाम प्रियंका गांधी की लड़ाई वाराणसी में देखें तो होगा दिलचस्प। लेकिन सवाल यह है कि अगर प्रियंका गांधी वाड्रा प्रधानमंत्री की चैलेंजर होती हैं तो फिर राहुल गांधी का क्या रोल होगा।
और इसी बैलेंसिंग एक्ट में कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए ये एक बड़ा यक्ष प्रश्न बना हुआ है।